हेलो दोस्तो मैं हूँ नवदीब और मैं सब भी वीवर्स का स्वागत करता हूँ आपके हो और मारे चैनल टेक्निकल एन वीजे में तो आज की वीडियो MIUI 9 बीटा आपडेट के बारे में हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में जो बैल आइकन है वसे भी दबा लीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो के नोटिक्वेशन मिस ना कर पाएं तो आज की वीडियो MIUI 9 बीटा आपडेट के बारे में हैं यह अपडेट फ्रैडे को लिए लाइच होता है इस वर्जन का नाम है 828 यह Redmi और MI के maximum phones को मिलता है आपके सामने कुछ phone listed हैं जैसे की Redmi Y1, Y1 Lite, Mi Max 2, Redmi Note 4, Redmi Note 3, Mi Max, MI5, MI3, Redmi 3S, 3S Prime, Redmi 4 इसमें कुछ खास changes नहीं किये हैं इस अपडेट में कुछ चार से पांच ही अपडेट हैं तो पहला है MI music force close इसमें जब हम सौंग सुन रहे होते हैं तो यह अपना force close मतलब बंद हो जाता था तो इस मूजिक चलते जाता बंद हो जाता था तो इससे बहुत प्रोडम आती थी तो इस अपडेट में इसे fix कर दिया गया है नेक्स्ट है MI video stops working जब हम कोई वीडियो चला रहे होते से वीडियो चलती चलती बंद हो जाती थी जहां फिर जो एब थी वही बंद हो जाती थी तो इसमें बहुत से प्रोडम आती थी तो वैसे भी MI video नया अभी इसमें बहुत से अप्डेट आने वाले हैं मतलब बहुत से वीडियो को लगतर अप्डेट करेंगे नेक्स अप्डेट में इसका थोड़ा स्विदार होगा अश्य करते हैं तो नेक्स्ट है एप वोल्ट की फोज क्लोसिंग आफ्टर एडिंग क्लेंडर इवेंट दियर इसमें जब हमारा एप वोल्ट था जो नयने अभी अभी आया पर हम कोई केलेंडर इवेंट लगाते थे तो ये हैंड होजता था मत système करते है नहीं होते था तो दीक्स कर रहे सब्सक्राइब करने के बाद भी सेम ही चलता था एकलाइजर मतलब काम नहीं करता था तो इस अप्डेट में इसे फोड़ा अच्चा बना दिया गया है अगर हम पर क्लासिक बीट कोई बीट सुनना चाते हैं तो इसे क्लिक करके वैसी बीट आपको सुनाई देगी पिछली अप्डेट में ऐसा नहीं था सब भी बीट सेम ही काम करते से तो इसे अपनी ठिक्स कर दिया गया तो यह सिर्फ चार ही अपडेट से जो कि MIUI 9 बीटे अपडे में से 828 में तो इस वीडियो में इतना ही तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस न कर पाएं तो वीडियो देखने करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू बाइ बाइ एंड सी जू लेटर